नमस्कार, मैं श्रीकांत चौहान आप सभी का ट्रेड टॉक के पॉडकास्ट में स्वागत करता हूँ। आज हमारे मार्केट्स हमें लगता है कि अनचेंज लेवल्स के करीब ओपन होंगे। उसका सबसे बड़ा रीज़न यही है कि जितने भी गेन्स अभी गिफ्ट निफ्टी दिखा रहा है वो सभी गेन्स हमने शुक्रवार के दिन, शनिवार के दिन एक स्पेशल ट्रेडिंग सेशन में ऑलरेडी डाइजेस्ट किए हुए हैं और इसी वजह से हमें लगता है कि हमारा मार्केट एक अनचेंज लेवल्स के आसपास खुल सकता है। बट उसके बाद अगर मार्केट में कोई भी करेक्शन अगर आता है तो 22,300 से लेकर 22,275 या 250 के रेंज में कुछ लॉन्ग की पोजीशंस बनाई जा सकती है। स्टॉप लॉस रखे 22,100 का। साथ ही साथ 22,500 600 के करीब मार्केट के लिए बड़ा रेजिस्टेंस है, तो उन लेवल्स के करीब आपको अपने ट्रेडिंग पोजीशन में से कुछ पोजीशन को कम करना ज़रूरी है। बैंक निफ्टी यहाँ पे भी हमने अच्छी खासी तेज़ी देखी और यहाँ पे भी हमें लगता है कि 47,400 के ऊपर अच्छी तेज़ी बनेगी जो 48,000 तक बैंक निफ्टी को लेके जा सकती है। करेक्शन में 46,900 और 46,800 के करीब बैंक निफ्टी में बढ़िया सपोर्ट है। ग्लोबल मार्केट्स की बात करें तो वहाँ पे एक अच्छी खासी तेज़ी हमने देखी और हमें लगता है कि अभी भी ये तेज़ी जारी रह सकती है क्योंकि जो बॉन्ड यील्ड है वो 4.2730 से अभी 4.19 के करीब आ चुका है। साथ ही साथ इस वीक में हमें कई सारे इंपॉर्टेंट इवेंट्स को फेस करना है। सबसे पहले मिस्टर पोवेल की टेस्टिमनी रहेगी गुरुवार बुधवार के दिन, तो वो एक इवेंट बना रहेगा हमारे लिए और साथ ही साथ जॉब डेटा के नंबर्स आएंगे शुक्रवार के दिन। तो इन सभी से हमें एक बात का पता चलेगा कि इंटरेस्ट रेट्स की दरें कैसी हो सकती है आने वाले पूरे साल भर में। तो इसी वजह से मार्केट में एक range bound sort of activity देखने मिल सकती है और बाय ऑन डिप्स की स्ट्रैटेजी हमें फॉलो करनी है। बैंक्स में हमें लगता है कि H D F C bank, State Bank और आई सी आई सी आई बैंक, इन तीनों में अप ट्रेंड जारी रहेगा। इंडसइंड बैंक साथ ही साथ एक्सिस बैंक में भी हमें लगता है कि मोमेंटम बना रहेगा। बट IT stocks में भी हमें कुछ फोकस करना पड़ेगा क्योंकि अगर इंटरेस्ट रेट्स की दरों के ऊपर अगर कोई स्पेसिफिक पॉजिटिव अगर कमेंट आती है तो वो IT stocks के लिए पॉजिटिव हो सकता है। साथ ही साथ हमने पिछले हफ्ते नैस्डैक में भी एक अच्छी खासी तेज़ी देखी है। तो ब्रॉडली हमें लगता है कि bank stocks as well as IT stocks के ऊपर भी फोकस करें और लेवल बेस्ड ट्रेडिंग को फॉलो करें। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आप सभी से मैं आज के लिए विदा लेता हूँ। धन्यवाद।